अगर आप सरकारी दस्तावेज कोई भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप Digilocker के सहायता से सरकारी दस्तावेज डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि Digilocker एक सरकारी एप्लीकेशन है और इसे सरकार के द्वारा मान्यता भी प्राप्त है। कोई भी आपसे सरकारी अधिकारी मिल जाते हैं, किसी गलत वजह से आप फंस जाते हैं, तो Digilocker के सहायता से जो भी आपने Digilocker में दस्तावेज़ डाउनलोड किया है उसे देख के आप वहां से छूट सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कोई भी सरकारी दस्तावेज डाउनलोड कैसे करते हैं, जैसे Aadhaar card, PAN card, DL, ये सब आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले प्ले स्टोर में Digilocker को इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आप इसे ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा Digilocker का। तो यहाँ पे इंग्लिश भाषा हम सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद कंटिन्यू इन इंग्लिश पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाया जाएगा। इसके बाद नीचे में देखिए एक बटन है let's go का, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का आपके सामने में पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। अकाउंट बनाने के लिए गेट स्टार्टेड पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो सबसे पहले अकाउंट बनाने के लिए क्रिएट अकाउंट पे आप क्लिक करेंगे। बाद यहाँ पे आप अपना नाम इंटर करेंगे, पूरा नाम जो Aadhaar Card में नाम है वही यहाँ पे नाम इंटर करेंगे। उसके बाद अपना सही सही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मेल फीमेल यहाँ पे आप इंटर कर देंगे और जो भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पे देना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पे दे सकते हैं। और आपको यह बात खास ध्यान में रखना है, जो आप मोबाइल नंबर दे रहे हैं वो मोबाइल नंबर आपके आधार के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए। इसके बाद कोई भी एक सिक्स डिजिट का पिन यहाँ पे बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक ईमेल आईडी इंटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे एक आधार नंबर अपना वाला इंटर कर देंगे। इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट यहाँ पे बन जाएगा। तो मेरा पहले से अकाउंट बना हुआ है, इसीलिए हम साइन इन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आधार नंबर या मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद जो आपने सिक्स डिजिट का गुप्त पिन बनाया है वो यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद साइन इन पे क्लिक कर देंगे, अकाउंट खुल जाएगा Digilocker में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Aadhaar Card आप डाउनलोड कर सकते हैं, वैक्सीन का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं, इसके बाद driving licence भी डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे pan card भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी कक्षा दस या बारह का marksheet भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो भी आप डाउनलोड करेंगे इशू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी आप डाउनलोड करेंगे यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि अब मैंने Aadhaar Card download किया है, pan card download किया है, कोविड का सर्टिफिकेट डाउनलोड किया है, तो यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेट बाय स्टेट भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पे किसी भी स्टेट का अगर आपको दस्तावेज चाहिए, डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं।
तो इस कैटेगरी से भी यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट का अगर आपके पास डॉक्यूमेंट है तो यहाँ पे उसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इससे आप पैन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो पैन कार्ड वेरिफिकेशन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप जो है पैन कार्ड इंटर करेंगे। उसके बाद जो पैन कार्ड में नाम है वो यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद गेट डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका पैन कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप Aadhaar Card download करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके होम पेज पे ही Aadhaar Card आएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक ही क्लिक में Aadhaar Card यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा और Aadhaar Card में जितने भी डिटेल्स है सारा कुछ यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। तो और भी कोई दस्तावेज़ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो सर्च वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से कोई भी दस्तावेज़ यहाँ पे सर्च करके आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं।